Y F S tech gang को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि जो कंटेंट आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगा वो आपको किसी और चैनल पर देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करो, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करो और welcome to Y F S family.
Hello guys, कैसे हो यार आप सब। आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप चाइना रोम को यहां पर यूज़ करते हो तो उसके अंदर आपको क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे। अभी मैं यहां पर Eu rom को यूज़ कर रहा हूं, यूरोपियन रोम हम यहां पर यूज़ कर रहे हैं जो हमें प्रोवाइड किया गया है बिटनेट की तरफ से। यहाँ पर सेटिंग में आप जाएंगे, अबाउट फ़ोन में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर M I U I version देखने को मिलेगा, M I U I twelve point one by Xiaomi dot E U. ये वर्जन है twenty point seven point three zero हमारे Mi A three के लिए। तो गाइज इसको आप यहाँ पर कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है, I card section में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ठीक है गाइज, अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पर इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ चाइना रोम के अंदर आपको क्या क्या एप्लीकेशंस नई देखने को मिलती हैं, क्या फीचर्स आपको उसके अंदर नए देखने को मिलते हैं, कैसा परफॉर्मेंस उसका रहता है, सभी कुछ बात करेंगे डिटेल्स में। गाइज इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले let's introduce my self. मेरा नाम है अमन धीमान, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel your familiar support. तो गाइज किस बात की देरी, चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के let's begin. तो गाइज यहाँ पर हमें सबसे पहले अपने फ़ोन को करना पड़ेगा शार्प रिकवरी के अंदर बूट। यहाँ पर शार्प रिकवरी में बूट करने से पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है चाइना M I U I ROM. यहाँ पर आप देख सकते हैं twenty point seven point three zero version को आज हम फ्लैश करेंगे। और गाइज यहाँ पर आपका जो है, जो भी एप्लीकेशन आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वो सभी की सभी यहाँ से अनइंस्टॉल हो जाएंगी, पूरा ओ एस यहाँ से आपका रिमूव हो जाएगा। तो गाइज सबसे पहले आपको यहाँ पर पावर बटन को प्रेस करके रखना है, उसके बाद आपको यहाँ पर रिबूट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, रिकवरी मोड में चले जाना है। रिकवरी मोड में आप जाएंगे, आपका यहाँ पर शार्प रिकवरी के अंदर बूट हो जाएगा। अगर आपको नहीं पता यहाँ पर कैसे ये वाले ऑप्शन को यहाँ पर इनेबल करना है, जो आप पावर की को प्रेस एंड होल्ड करके यहाँ पर रिकवरी मोड आ जाता है, तो उसका वीडियो आपको मिल जाएगा I card section में, ज़रूर से आप उस वीडियो को चेकआउट कर लीजिएगा पूरे वीडियो देखने के बाद। तो गाइज यहाँ पर जो हमारा फ़ोन है वो यहाँ पर आ चुका है शार्प रिकवरी के अंदर, आप यहाँ पर देख सकते हैं लोगो हमें यहाँ पर देखने को मिल गया। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको चले जाना होगा माउंट के अंदर। माउंट में आपने यहाँ पर सभी चीज़ों को, जो भी आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, U S B, O T G और माइक्रो एस डी कार्ड अगर आपका यहाँ पर अवेलेबल है उनको आपने छोड़ देना है। उसके बाद बैक करना है। बैक करने के बाद गाइज यहाँ पर मेरी तरफ से मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर जो आपका डेटा है उसका आप एक बार बैकअप ले लीजिए। बैकअप ले लेंगे यहाँ पर सिंपल ये जितने भी ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं सभी ऑलरेडी टिक होंगे, सिर्फ आपको यहाँ पर नीचे ये जो नीचे वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है और आपका बैकअप यहाँ से बनना शुरू हो जाएगा। बैक करेंगे, बैकअप आपको मिलेगा यहाँ पर बना हुआ मिल जाएगा आपको अपने फ़ोन का बैकअप, जो भी आप करंट रोम यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद गाइज आपको जाना होगा वाइप के अंदर। वाइप में आपको एडवांस वाइप में जाना है।
Dalvik system data, इन तीनों को आपने यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपने इसको वाइप कर देना है। गाइज यहाँ से आपने इसको वाइप कर देंगे, आपका जो ओ एस है यहाँ से रिमूव हो जाएगा। वेंडर हमने नहीं किया है, एंड्रॉइड टेन का वेंडर है वो रहना ज़रूरी है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपने फ्लैश के अंदर चले जाना है, डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाना है, जहाँ पर आपने China M I U I ROM को रखा हुआ है, आपने यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसे ऑप्शन आएंगे, नीचे आपको यहाँ पर टिक वाला यहाँ पर बटन देखने को मिलेगा, इस पर आपने टैप करना है और अगेन यहाँ पर फ्लैश कर देना है। गाइज यहाँ पर आपका जो है फ्लैशिंग स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको टाइम लग सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट आपको यहाँ पर देखने को लगेगा, आपका जो रोम है वो यहाँ पर फ्लैश हो जाएगा। तो गाइज मैं थोड़ा सा आपको स्किप करके दिखाऊंगा। दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान ज़रूर रखना है, जब भी आप किसी भी रोम को फ्लैश करने के लिए जाएं तो आपका जो बैटरी परसेंटेज है वो अबव होना चाहिए सिक्सटी परसेंट से, तभी आप किसी भी रोम को फ्लैश कीजिएगा। अदरवाइज़ अगर आपका यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम आता है और आपका फ़ोन जो है यहाँ पर चार्ज नहीं है तो आप अपने फ़ोन को रिकवर नहीं कर पाएंगे। गाइज़ यहाँ पर जो है हमारा रोम इंस्टॉल हो रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं चेकिंग कॉन्फ़िगर हो चुका है, फॉर्मेटिंग सिस्टम हो चुका है, फॉर्मेटिंग वेंडर हो चुका है, installing system and installing vendor, ये प्रोसेस यहाँ पर चल रहा है। थोड़ा ही टाइम लगेगा, फ्लैश हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है M I U I China ROM. अब यहाँ पर आपने क्लिक करना है सबसे नीचे वाले ऑप्शन पर, उसके बाद आपने रिबूट पर क्लिक करना है। आपका जो यहाँ पर करंट स्लॉट है वो आपका जो भी था उसी पर रहने दीजिएगा। उसके बाद आपने रिबूट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। That's it, आपका यहाँ पर सभी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। आपका फ़ोन यहाँ पर रीस्टार्ट होगा। तो आपको यहाँ पर सिर्फ अपने फ़ोन को रिबूट होने देना है, कुछ भी आपको छेड़खानी करने की खास ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पर M I U I twelve का लोगो यहाँ पर आपको देखने को मिल गया है। अब आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वेट करना है, कुछ भी ज़्यादा यहाँ पर आपको करने की ज़रूरत नहीं है। वेट कीजिएगा, M I U I twelve के अंदर आपका Mi A three boot हो जाएगा बिना किसी टेंशन के। तो गाइज यहाँ पर हमारा चाइना बीटा रोम जो है यहाँ पर आ चुका है। M I U I twelve का आप यहाँ पर लोगो देख सकते हैं, हमारा यहाँ पर रिबूट हो चुका है फ़ोन। और यहाँ पर आपको ज़्यादा टाइम देखने में नहीं लगा, दो से तीन मिनट के बीच में यहाँ पर रिबूट हो गया। काफ़ी जल्दी यहाँ पर बूट हो चुका है हमारा फ़ोन। तो अभी आपको यहाँ पर क्लिक करना रहेगा। गाइस चाइना रोम है, आपको इसमें चाइनीज़ लैंग्वेजेस ज़्यादा देखने को मिलेंगी और यहाँ पर सिर्फ आपको चाइनीज़ लैंग्वेज का ही सपोर्ट देखने को मिलता है और अदर किसी और कंट्रीज़ की लैंग्वेज आपको देखने को मिलेंगी। इंग्लिश पर आपने सिलेक्ट कर लेना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर स्किप the network करने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद नीचे आपको I have read, इस पर आपने नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पर प्राइवेसी के रिगार्डिंग आपको दिखा रहा है, नेक्स्ट करेंगे। नीचे आपको वॉलपेपर्स ये सब आपको यहाँ पर वार्निंग शो कर रहा है, स्टेटमेंट ऑन बेसिक सर्विसेज, तो आपने इसको स्किप कर देना है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको नेक्स्ट करने का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, गेटिंग सिम इंफॉर्मेशन दिख रहा है यहाँ पर।
गाइज ये थोड़ा सा यार मुझे डिफरेंट लग रहा है हमारे Eu rom से। यहाँ पर आपको सेटअप करने के लिए आ गया है मी अकाउंट, तो यहाँ पर इसको भी आप स्किप कर दीजिएगा, स्किप एंड स्किप कर दीजिए, skip this step, next, full gestures, skip this step, okay, and then swipe up. तो स्वाइप अप आप करते रहेंगे, आप अपने फ़ोन के अंदर आ जाएंगे गाइज। तो गाइज यहाँ पर आपको गूगल प्ले स्टोर देखने को मिल जाता है, आपको गूगल ऐप्स यहाँ पर आप यूज़ कर पाएंगे, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। गेट ऐप्स मी का जो एप्लीकेशन है उसके अंदर भी आपको यहाँ पर एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी, आप यहाँ पर इससे भी एप्लीकेशंस को इंस्टॉल कर पाएंगे। लेकिन गाइज यहाँ पर आपको चाइनीज़ लैंग्वेज और Chinese applications, TikTok TikTok TikTok, वो सारी एप्लीकेशंस आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो गाइज भर भर के आपको यहाँ पर चाइनीज़ लैंग्वेज, चाइनीज़ एप्लीकेशंस तो देखने को मिलेंगी ही मिलेंगी। यहाँ पर अब मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कैसे कैसे आपको इसके अंदर फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो गाइज़ करेंगे इसका पूरा रिव्यू इसके फीचर्स का। और गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी जितने भी गेम्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं सभी के सभी चाइनीज़ हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं डी एन एफ पता नहीं क्या क्या यहाँ पर आपको दिया जा रहा है। अभी मैं यहाँ पर आपको सिक्योरिटी एप्लीकेशन के अंदर लेके चलता हूँ, देखते हैं इसके अंदर आपको जो क्लीनर देखने को मिलता है, तो हम कर देंगे इसको डिनाइड। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको क्लीनर जो देखने को मिलता है, you are agree to cleaner needs to upload the file names and the location data files to clean masters server, यानी कि क्लीन मास्टर के सर्वर पर आपका ये भेजना शुरू कर देगा जैसे ही आप इसको एग्री कर दोगे। एग्री मत कीजिएगा, बाकी आप इसको यूज़ कर सकते हो। एग्री कहीं भी मत कीजिएगा यार, मेरी तरफ से तो मैं एग्री तो बिल्कुल भी नहीं कहूँगा। सेटिंग में आप जाएंगे, यहाँ पर आपको क्लीनर के अंदर अगर आप जाएंगे, डेफिनेशंस में आप जाएंगे तो यहाँ पर क्लीन मास्टर जो है आपका यहाँ पर दिया गया है। और यार टेंसेंट जो चाइनीज़ कंपनी है उसका ही यहाँ पर आपको ये सभी चीज़ें देखने को मिलेंगी। मतलब इन सब के यार शेयर्स हैं। और यहाँ पर प्राइवेसी के साथ तो बहुत ही गंदा खेल खेला ही जाता है। खैर आपका जो यहाँ पर मी अकाउंट है वो आपको सबसे ऊपर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको दिख जाएगा MIUI twelve का लोगो। ऑल स्पेक्स की बात करूँ, कर्नल वर्जन आपको M I U I का फिनिक्स कर्नल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर हम देखते हैं इसमें आपको सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिलता है या नहीं। वॉलपेपर्स में आप जाएंगे, यहाँ पर एग्री कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको जो सुपर वॉलपेपर है उसका सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, तो ये आप यहाँ पर चेक कर लो, आपको सुपर वॉलपेपर किसी भी हद तक यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। बाकी सभी जो यहाँ पर वॉलपेपर्स दिए गए हैं वो सभी अवेलेबल हैं। तो गाइज़ हमारे यूरोपियन रोम के अंदर काफ़ी कुछ ऑप्शंस आपको एक्स्ट्रा दिए गए हैं बिटनेट डेवलपर्स की तरफ से, जिन्होंने हमें वहाँ पर इनेबल करके दिए हैं। काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स दिए हैं, लाइक सुपर वॉलपेपर आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सुपर वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जो चार्जिंग एनिमेशन है वो भी आपको इसमें देखने को नहीं मिलता। होम स्क्रीन में जाएंगे, होम स्क्रीन में आपको यहाँ पर ज़्यादा ऑप्शन तो मेरे को देखने में नहीं लग रहे हैं। ऐप वॉल्ट आप सिर्फ और सिर्फ Xiaomi का ही यूज़ कर सकते हैं। होम स्क्रीन में विद ऐप ड्रॉअर जा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी यहाँ पर आपको थीम्स में, अगर आप थीम्स में जाते हैं तो मैं वो भी आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ। तो गाइज थीम्स में आपको रिकमेंड में बहुत सारे चाइनीज़ यहाँ पर नेम्स देखने को मिलेंगे और जो भी आप यहाँ पर थीम यूज़ करेंगे उसके अंदर आपको क्लॉक के अंदर, विजिट्स के अंदर चाइनीज़ नेम्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। इसका मेरे पास कोई भी इलाज नहीं है। बैटरी परफॉर्मेंस यहाँ पर, तो गाइज बैटरी यूजेज स्टेट्स की बात करूँ तो यहाँ पर हाईएस्ट जा रहा है मेरा स्क्रीन। अभी तक मुझे मुश्किल से मुश्किल पाँच या दस मिनट हुए हैं इसे फ्लैश किए हुए और यहाँ पर thirty eight point six three percentage जा रहा है मेरा यहाँ पर। और थीम्स में भी मेरा इतना ही जा रहा है, गेट ऐप्स में भी। तो मेरे हिसाब से सेम ही आपको बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। हालांकि परफॉर्मेंस में थोड़ा सा चेंज हो सकता है यहाँ पर। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि चाइनीज़ रोम के अंदर आपको परफॉर्मेंस बेकार मिलेगी या बेकार मिलेगी, इक्वल्स टू Eu rom बिल्कुल ऐसा ही रहेगा यार, कुछ अलग आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। ये सब कहने वाली बात है कि चाइनीज़ रोम के अंदर आपको ऑप्टिमाइजेशन ज़्यादा किया गया है या ऐसा मिलेगा, इसके अंदर परफॉर्मेंस बहुत अच्छा मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। आपको यहाँ पर जो है अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। जो सिस्टम की एप्लीकेशन है ना, आप उनको अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको, आप गेट ऐप्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको अपडेट वाला सिस्टम देखने को मिल जाता है। ये बात मुझे इसकी अच्छी लगी है। और गाइस कैमरे की यहाँ पर बात करता हूँ तो कैमरा आपको यहाँ पर M I U I eleven का ही देखने को मिल रहा है अभी भी। तो यहाँ पर भी आपको कोई खास चेंजेस नहीं किए गए हैं कैमरा डिपार्टमेंट के अंदर भी, तो सेम टू सेम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। हालांकि इसमें थोड़ा सा जो आप पिक्स वगैरह क्लिक करेंगे उसके कलर्स, वो भी आपका स्किन टोन्स वगैरह वो काफ़ी चेंज देखने को मिलेगी, क्योंकि चाइनीज़ लोग जो होते हैं वो यार बड़े ही अजीब टाइप के होते हैं, तो उनके हिसाब से यहाँ पर स्किन्स के कलर देखने को मिलेंगे। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपको मज़ा नहीं आएगा इसका कैमरा यूज़ करने में, या यहाँ पर जो भी आपको एप्लीकेशन देखने को मिलती हैं तो सेम ही है, लेकिन आप इसको फ्लैश करने की कोशिश मत कीजिएगा, मैं तो मना ही करूँगा, क्योंकि आपको ज़्यादा यहाँ पर अच्छा कुछ देखने में नहीं लगेगा। तो गाइज़ यहाँ पर आप बैंकिंग ऐप्स को यूज़ नहीं कर सकते हो इस चाइना रोम के अंदर। और यहाँ पर जब भी आप गूगल को इंस्टॉल करने के लिए जाओगे, यहाँ पर आप उसके अंदर रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपको यहाँ पर ये चाइनीज़ लैंग्वेजेस का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ये आपसे कुछ परमिशंस मांग रहा है, यहाँ पर मैं बिल्कुल भी कुछ भी अलाउ नहीं करूँगा क्योंकि मुझे घंटा इसमें कुछ समझ नहीं आ रहा। हालांकि ये जो यहाँ पर आइकन्स देखने को मिल रहे हैं, लोकेशन, माइक और कॉन्टैक्ट्स, इसका इन्फॉर्मेशन ये मेरे से लेना चाह रहा है, लेकिन मैं यहाँ पर इसको अलाउ नहीं करूँगा।
तो गाइज़ यहाँ पर मुझे तो अच्छा नहीं लग रहा इसको इंस्टॉल करने के बाद, तो आप भी इसको मत कीजिएगा, बेकार में आप अपना डेटा वेस्ट करोगे। यूरोपियन रोम को ही यूज़ कीजिए, वही आपके Mi A three के अंदर आपको प्राइवेसी भी यहाँ पर देता है और फीचर्स भी आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे उसके अंदर। गाइज़ ये जो वीडियो बनाने का एक मोटिव था वो सिर्फ इतना था कि यार चाइना रोम के अंदर आपको क्या क्या यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, कितनी चाइनीज़ लैंग्वेजेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। I hope आपको यहाँ पर इस वीडियो के थ्रू पता लग गया होगा कि आपको यहाँ पर चाइना रोम इंस्टॉल करना चाहिए अपने Mi A three device के अंदर या नहीं। ये आप फ्यूचर में आप किसी भी डिवाइस पर चाइना रोम को इंस्टॉल करने जाओ तो आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा वो मैंने आपको इस वीडियो में डिटेल में बता दिया है। वीडियो पसंद आया यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पर, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, जहां पर भी आपके अकाउंट्स है यार सभी जगह हमारे इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। You guys have a great day.